जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय पौष मास महात्म्य की, जय श्रीमद् भागवत महापुराण की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। पौष मास का पावन समय चल रहा है। पौष मास के इस पावन समय में भगवान की कथाओं को सुनकर भगवान की अनंत कृपा की प्राप्ति की जा सकती है। मनुष्य जीवन भगवान की कृपा से मिलता है। दुख भी आते हैं, चिंताएं भी हमें सताती हैं, हम कई तरह की परेशानियों में फंसे रहते हैं, हमारे काम भी रुके रहते हैं। ना जाने कितनी तरह की परेशानियां हमारे जीवन में आती हैं। तो इन सभी परेशानियों, दुखों और चिंताओं से छुटकारा पाने के लिए भगवान की भक्ति करना सर्वश्रेष्ठ साधन है। और पौष मास में भगवान की कथाओं को सुनने मात्र से भगवान की बड़ी ज़्यादा कृपा मिलती है। तो पौष मास महात्म्य के नौवें अध्याय की कथा में आपने सुना था कि भगवान श्री कृष्ण जी उद्धव को ज्ञान दे रहे हैं। अब उससे आगे की कथा भगवान श्री कृष्ण जी उद्धव से कहने लगे हैं कि हे उद्धव, इस संसार में माया के द्वारा ही जीव सुख और दुख प्राप्त करता है, अतः मैं उस माया से अलग हूँ। जैसे स्वप्न में मनुष्य अनेक प्रकार के सुख और दुख देखकर जगने पर सबको मिथ्या समझता है, वैसे ही यह सांसारिक व्यवहार भी स्वप्नवत मिथ्या ही है। जब तक प्राणी मुझे नहीं पहचान पाता तब तक वह मुझसे अलग रहता है, और जब वह मुझे पहचान लेता है तब मुझ में ही लीन हो जाता है। ज्ञान और वैराग्य ये दोनों ही मुक्ति के दाता हैं। जैसे पवन सुगंधित तथा दुर्गंधित दोनों ही प्रकार के वस्तुओं में होकर बहती है, वैसे ही ज्ञानी मनुष्य को भी चाहिए कि वह किसी के द्वारा दुर्वचन कहे जाने पर ना तो खेद माने और ना दूसरे के द्वारा अपनी प्रशंसा सुनकर हर्ष ही प्रकट करे। जो मनुष्य माया के वश में होकर स्त्री पुत्र आदि में अपना मन लगाकर रखते हैं, उन्हें महामूर्ख समझना चाहिए। जो मनुष्य धन पाकर भी यज्ञ दान आदि शुभ कर्म नहीं करते, उन्हें धन मिलना अथवा ना मिलना बराबर ही है। इसलिए मनुष्य को उचित है कि धन प्राप्त करके उसे यज्ञ, दान, तीर्थ यात्रा आदि शुभ कर्मों में व्यय करके जो भी पुण्य फल प्राप्त करे उसे श्री कृष्ण भगवान के अर्पण कर दे, क्योंकि ऐसा करने से लोक और परलोक दोनों सुधर जाते हैं। भगवान आज आगे उद्धव जी से कहने लगे हैं कि हे उद्धव, जो गृहस्थी मनुष्य सांसारिक कार्य करते हुए भी अपना मन मेरे ही चरणों में लगाए रहते हैं और मुझे ही अपना इष्ट देव मानते हैं, उन्हें भी मैं मुक्ति दे देता हूँ। जो किसी का भी अनिष्ट नहीं चाहते।
जो अपनी तृष्णाओं पर नियंत्रण रखते हैं, जो मेरे परम भक्त हैं, जो गुरु के बताए हुए मार्ग पर चलते हैं, जो मेरी भक्ति के अलावा किसी अन्य वस्तु की इच्छा नहीं करते, जो किसी के द्वारा दुर्वचन कहे जाने पर भी खेद अथवा क्रोध प्रकट नहीं करते, जो अपनी शक्ति के अनुसार परोपकार करते हैं और मेरे लीला चरित्रों को सुनने में मग्न रहते हैं, अर्थात मेरी कथाओं को सुनने में मग्न रहते हैं, मेरी कथाओं को बड़े प्रेम भाव से सुनते हैं, उन्हें मैं मुक्ति प्रदान करता हूँ। जो ब्राह्मण आदि चारों वर्ण और परिवार वालों को खिलाने के उपरांत स्वयं भोजन करता है, जो अपनी सामर्थ्य भर दान और दक्षिणा देता है तथा जो गऊ की सेवा करता है, वह अवश्य ही मुक्ति पद को प्राप्त हो जाता है। जो जल, पृथ्वी, आकाश आदि सब स्थानों में मेरे चतुर्भुजी स्वरूप को देखता है, जो प्रतिदिन देवताओं के नाम पर हवन और पितरों के नाम पर तर्पण करता है, जो दरिद्रों तथा ब्राह्मणों के रहने के लिए स्थान बनवाता है तथा उनकी कन्याओं का विवाह करने के लिए धन देता है, जो साधु महात्माओं की सेवा करता है तथा उनके खाने पीने की सुधि लेता रहता है, जो शुभ कार्य करने का अभिमान अपने हृदय में नहीं रखता और दूसरों के सामने अपनी प्रशंसा नहीं करता, वह मनुष्य अवश्य ही मुक्ति पद को प्राप्त कर लेता है। हे उद्धव, ऐसे प्राणी से मैं अत्यंत प्रसन्न रहता हूँ। हे उद्धव, मैं सत्संग से जितना प्रसन्न होता हूँ उतना वेद पढ़ने, योगाभ्यास और व्रत आदि से भी नहीं होता। सत्संग करने से मनुष्य को मेरे चरणों में भक्ति उत्पन्न होती है और जीव मुझे पहचान कर भवसागर से पार उतर जाता है। राजा बलि, बानासुर, सुग्रीव, हनुमान, जटायु, कुब्जा और ब्रजवासी गोपी ग्वाल आदि मेरी भक्ति करने से मुक्त हो गए। शबरी और निषाद आदि नीच वर्ण वालों को भी मेरी भक्ति ने मुक्त कर दिया। गोपियों ने ना तो कोई वेद पढ़ा था और ना कोई तीर्थ यात्रा करने को गई थी, परंतु उन्होंने पति भाव रखकर मुझसे ऐसी प्रीति की कि मेरे वियोग में उन्हें एक एक क्षण, एक एक कल्प के समान लगता था। हे उद्धव, ब्रज की सब गोपियों ने जैसे मेरी भक्ति की है, जैसे मेरे श्री चरणों में अपने मन को लगाया है, वैसी भक्ति कोई नहीं कर सकता है। ब्रज की सब गोपियों का मैं आज भी ऋणी हूँ, क्योंकि जीवन की हर श्वास में वो मेरे नामों का जाप और संकीर्तन करती थी। कोई ऐसा क्षण नहीं है कि जिस क्षण में उन्होंने मुझे याद नहीं किया हो। मनुष्य जीवन की सफलता इसी में है कि वो सदा भगवान को याद करें।
गोपियों ने जिस भाव से मेरी भक्ति की, जिस भाव से मेरे में मन को लगाया, उस भाव से मुझे अति प्रसन्नता हुई। उन सब गोपियों ने मेरी भक्ति और प्रीति के प्रताप से लक्ष्मी स्वरूप बनकर मेरे गोलोक धाम को प्राप्त किया। जिस प्रकार अनजाने में भी अमृत पी लेने वाला प्राणी भी अमर हो जाता है, ठीक ऐसे ही जानकर अथवा अनजाने में मेरी भक्ति तथा प्रीति करने वाला मनुष्य संसार में सभी तरह के सुख संपत्ति आनंद प्राप्त करके अपने जीवन के अंत समय में वैकुंठ धाम को प्राप्त करता है और उसे जन्म मरण से मुक्ति मिल जाती है। इसलिए मनुष्यों को चाहिए कि वह गुरु की सेवा, मेरी भक्ति और सत्संग द्वारा ज्ञान रूपी तलवार से माया रूपी संदेह को काट दें और मेरे चरणों में अपने मन को लगाकर इस अपार भवसागर से पार हो जाएं। हे उद्धव, मैंने तुमसे भक्ति और ज्ञान के जिस मार्ग को कहा है उसे छोड़कर जो मनुष्य अपना मन कुकर्मों में लगाता है, पाप कर्मों में लगाता है, वह मनुष्य चौरासी लाख योनियों के आवागमन से कभी छुटकारा नहीं पाता है और बहुत लंबे समय तक वह नरक में दुख भोगता है। जो प्राणी मनुष्य शरीर प्राप्त करके भी भगवान का भजन नहीं करते, भगवान की भक्ति नहीं करते, उन्हें परम अभागा और महामूर्ख जानना चाहिए। जो मनुष्य रात दिन अपनी मृत्यु का ध्यान रखकर शास्त्र के अनुसार वर्णाश्रम धर्म का पालन करते हैं, उन्हीं का जन्म लेना सफल है। अपने धर्म को त्याग देने से बड़ा पाप अन्य कोई नहीं हो सकता। चारों वर्णों और आश्रमों के लिए वेद में जो धर्म लिखा हुआ है उसके अनुसार आचरण करने से ज्ञान और मुझसे मिलने का मार्ग सुगम हो जाता है। प्रतिदिन स्नान, संध्या, तर्पण और हवन करने से मनुष्य का शरीर शुद्ध बना रहता है। ज्ञानी मनुष्य को चाहिए कि वह प्रत्येक भोज्य पदार्थ का भोग पहले ठाकुर जी को लगावे, तदुपरांत प्रसाद रूप में स्वयं भोजन करे। जो मनुष्य श्री हरि का भोग लगाए बिना किसी वस्तु को खा लेता है, वह वास्तव में पाप ही करता है। हे उद्धव, मृत्यु के समय मनुष्य अपना मन जिस ओर लगाता है, मरने के पश्चात वह उसी को प्राप्त करता है। जो मनुष्य श्री हरि के चरणों का स्मरण करके अपने हृदय को पवित्र कर लेते हैं, उन्हें भगवान का लोक प्राप्त होता है। जो मनुष्य अपने शरीर को पुष्ट करने के लिए जीव हिंसा करते हैं, मांस का सेवन करते हैं, वह अवश्य ही नरक के भागी होते हैं और उन्हें चौरासी लाख योनियों में भटकना पड़ता है। लेकिन इसके विपरीत जो मनुष्य अपना मन मेरे चरणों में लगाकर अपने धर्म का पालन करते हैं, भगवान की आज्ञा का पालन करते हैं, उन्हें मैं परम गति दे देता हूँ।
एक बार भी जो मेरी शरण में आ जाता है उसे त्रिलोकी का कोई भी दुख नहीं सता सकता। मनुष्य अगर सच्ची श्रद्धा भावना से मेरी शरण में आ जाता है तो उसकी मैं सदा रक्षा करता हूँ। हे उद्धव, ज्ञान प्राप्त करके मनुष्य अगर उसे अपने जीवन में उतारता है, उस ज्ञान के अनुसार आचरण करता है, तो उसे मेरी कृपा मिलती है। कथा में जो सुना हो, सत्संग में जो सुना हो, उसके अनुसार आचरण करने वाला मनुष्य मेरे को बहुत प्यारा होता है, क्योंकि वह मेरी आज्ञा का पालन करता है। आज ठाकुर जी उद्धव जी को कितना परम सुंदर ज्ञान दे रहे हैं। श्रीमद् भागवत महापुराण की इस कथा को सुनने मात्र से हमारे पिछले जन्मों के पाप कर्मों का नाश हो जाता है और भगवान के चरणों की भक्ति मिलती है। वास्तव में आज के इस कलयुग में अधिकांश मनुष्य यही सोचते रहते हैं कि मेरा घर परिवार कैसे चलेगा, मेरा कारोबार कैसे चलेगा, मेरे बच्चों की शादी कैसी होगी, मुझे नौकरी कैसे मिलेगी, मेरी चिंताएं दूर कैसी होंगी, मेरे दुख दूर कैसे होंगे। इन्हीं सब चिंताओं में, परेशानियों में मनुष्य का मन भटकता रहता है, लेकिन एक क्षण भी वो परमात्मा का भजन नहीं करता है। हालांकि अगर वो परमात्मा की भक्ति करे, भगवान का भजन करे, तो उसकी सभी चिंताओं को भगवान दूर कर देते हैं। यही तो भगवान ने उद्धव जी को बताया है कि जो एक बार भी प्रभु जी की शरण में चला जाता है उसके जीवन में दुख नाम की कोई चीज नहीं रहती है। पूरी श्रद्धा भावना से, पूरे मनोयोग से जो भगवान की आज्ञा का पालन करता है, भगवान ऐसे अपने परम सुंदर भक्तों की हर पल रक्षा करते हैं। ठाकुर जी स्वयं कहते हैं कि जो एक बार मेरी शरण में आ गया उसको मैं कभी नहीं त्याग सकता हूँ। भगवान की भक्ति जिन जिन भक्तों ने की है, भगवान ने अपने उन सभी भक्तों की रक्षा की है। तो पौष मास के इस पावन समय में हमें अपने मन को भगवान जी के श्री चरणों में लगा देना चाहिए। अधिक से अधिक भगवान की भक्ति करनी चाहिए ताकि इस अपार भव सागर से पार हुआ जा सके। तो यहीं पर आज की इस कथा का विश्राम होता है। अगले भाग में आप आगे की कथा को सुन पाएंगे। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस परम सुंदर कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की, श्रीमद् भागवत महापुराण की, पौष मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद् भागवत महापुराण की, जय पौष मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।